Smart and legal guidance. Download the application now. नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं और ये जॉब वैकेंसी बिल्कुल फ्रेशर्स के लिए है। कोई भी एक्सपीरियंस आपसे नहीं मांगा हुआ है, तो जितने भी Law Graduates हैं और जो फ्रेशर्स हैं वो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात, जो कोई फाइनल ईयर के अंदर है, अपना जो एलएलबी कर रहा है, बीएलएलबी कर रहा है और अभी वो फाइनल ईयर के अंदर है, तो वो भी एलिजिबल है और वो अपना अप्लाई कर सकता है। बट जो फाइनल ईयर वाला बच्चा होगा, कैंडिडेट होगा, उसको एक कंडीशन का पालन करना पड़ेगा, वो मैं आपको फर्दर वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो ये जो पोस्ट है अपना परमानेंट पोस्ट है, ज्वाइन indian coast guard. तो ये indian coast guard यानी इंडियन नेवी के अंदर अगर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का द्वारा जो ये indian coast guard अपना बनाया हुआ है पर्टिकुलर एक पूरा का पूरा, तो इसके अंदर आपको अगर जॉब चाहिए तो यहाँ पर आपको असिस्टेंट कमांडेंट इन लॉ के अंदर आपको पोस्ट मिलेगी। यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट करके भी दिखा रहा हूँ। तो आपकी बहुत सारी वैकेंसीज हैं, जैसे जनरल ड्यूटी की वैकेंसी है, कमर्शियल पायलट लाइसेंस की अपनी ड्यूटी है, टेक्निकल इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक की अपनी पोस्ट आ रखी है। उसी में एक अपना असिस्टेंट कमांडेंट इन लॉ की वैकेंसी यहाँ पे फिल आउट करने के लिए आ रखी है 2024 के बैच के लिए। अब 1 सितंबर आ चुका है, तो 1 सितंबर से अपनी ये जो वैकेंसी है इसके फॉर्म ओपन अप हो चुके हैं। 15 सितंबर तक आपके पास टाइम है, केवल 15 सितंबर तक आप जो है 5 बजे तक अपना फॉर्म भर सकते हो, इससे बाद में आप नहीं भर सकते। अब यहाँ पे मैं बात करूं तो जनरल ड्यूटी अपना ये ना ग्रुप्स बने हुए हैं, तो हम तो लॉ वाले हैं, तो यहाँ पे क्या है अपना लॉ की यहाँ पे इशू हो रही है। अब यहाँ की एलिजिबिलिटी में बात कर लेता हूँ, तो अगर आप 21 साल से लेकर 30 साल की उम्र अगर आप इन बीच में लाई करते हो तो आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो। साथ में आपके पास अपनी लॉ की डिग्री होना मैंडेटरी है और उसमें 60% होना आपके मैंडेटरी है, ये बात को याद रखिएगा। दूसरी बात मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि इस पर्टिकुलर जॉब की वैकेंसी के अंदर ना जो भी रिजर्वेशन कैटेगरी होती है, जैसे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस, अदर जो मैं बात कर रहा हूँ रिजर्व जितनी भी कैटेगरी होती है जितनी भी, तो वो उनके लिए अभी पोस्ट ये ओपन अप वैकेंसीज यहाँ पे नहीं आ रखी है। केवल आप जनरल कैटेगरी के अगर हो या जनरल कैटेगरी के अंदर फॉर्म भरना चाहते हो तो वही लोग केवल फॉर्म भर सकते हैं, याद रखिएगा। और ये परमानेंट पोस्ट होगी, ऐसे नहीं है कि आपको बस उसके लिए टेम्परेरी बेसिस पे या कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे हायर करा जाएगा। indian coast guard या नेवी या आर्मी, इन सब के लिए आपको परमानेंट ही हायर करा जाता है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल हायर नहीं करा जाता है। तो 21 से 30 साल आपकी एज लिमिट हो गई, ये भी मैंने बता दिया। और 5 सालों का रिलैक्सेशन मिलेगा अगर आप कोस्ट गार्ड के सर्विंग हो पहले कभी आर्मी के अंदर, नेवी के अंदर, एयरफोर्स के अंदर, याद रखिएगा। और इसके अंदर मैं बात करूं तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन आ रही होगी, सर आपने अभी 60% बोला लेकिन मेरे ना 59.9% है अपनी एलएलबी के अंदर, तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूं? क्लियर शब्दों में बोल दिया है कि भाई अगर आपके 59.9.9.9% भी आ रखे हैं ना, तब भी आपको डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। यहाँ पे एक स्ट्रिक्ट तौर पे बोला है 60% अगर आपके एलएलबी में है तो ही आप फॉर्म भर सकते हो, अदरवाइज आप फॉर्म नहीं भर सकते। बस इतनी सी बात बोल के देखो मैं आपको दिखा भी देता हूँ ना, ये लिखा हुआ है ना 60% एग्रीगेट आपके मार्क्स होने चाहिए सारे के सारे मिला के।
ठीक है, बस ये बेसिक बात है। और अपना वैकेंसी की बात करूँ तो यहाँ पे जनरल वालों के लिए एक वैकेंसी आ रखी है, बट ये टेंटेटिव है, ये बढ़ा भी, बढ़ाते भी हैं एज पर द रिक्वायरमेंट, ठीक है। बट जैसे कि ये आप, ये अभी आपको बताएँगे नहीं, जब आपका फॉर्म भर जाएगा ना, जब आपका पेपर आने वाला होगा उससे पहले ही नोटिस निकालते हैं वैकेंसीज को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो इस बात पे थोड़ा कॉन्सेंट्रेट रखिएगा। और वैकेंसी कितनी भी हो, कितनी कम हो, ज़्यादा हो, हमें उससे मतलब नहीं है। At least you have to try and अगर आप अपना दिल से ट्राई करोगे तो आपका सिलेक्शन होगा, वरना आप जो है नई चीज़ सीख के आओगे कि अगली बार जब मैं अप्लाई करूँगा या करूँगी तो मेरे लिए क्या बेनिफिट रहेगा और मेरे आगे फर्दर एग्जाम्स के गोल्स क्या-क्या हैं। तो इंटरेस्ट जागता है अप्लाई करने के बाद में, पेपर देने के बाद में, ट्राई करने के बाद में, याद रखिएगा, ठीक है। तो बहुत लोग ना ट्राई नहीं करते, बस इन चीज़ों को ही अपना देख के वैकेंसी कितनी है, सैलरी कितनी है, इन सब चीज़ों को देख के ही अपना आपको चूज ही बनते हैं कि मैं इस जॉब के लिए अप्लाई करूँ या उसके लिए अप्लाई करूँ। ये मैटर नहीं करता है, याद रखिएगा। एक बार आपने कोई सरकारी एग्जाम अपना निकाला या इतनी प्रोमिनेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपना एग्जाम निकाला, बात ही खत्म, आपको लाइफ में कभी कोई दिक्कत आएगी ही नहीं, याद रखना मेरी बात को। तो ये हमारा काम हो गया। तो डॉक्यूमेंट्स आपके पास वही सेमेस्टर की अपनी मार्कशीट होनी चाहिए, डिग्री होनी चाहिए, ये सब जब फॉर्म भरते टाइम आपको जरूरत पड़ेगी, ठीक है। और मैंने आपको बताया था ना, देखो ये जो लोग फाइनल ईयर के अंदर पढ़ रहे हैं, फाइनल सेमेस्टर में है, तो अगर उनको लगता है कि भाई मेरे ना साठ परसेंट आ जाएँगे, ठीक है, साठ परसेंट मेरे आ जाएँगे जब मेरा फाइनल रिजल्ट आएगा, तो ही फॉर्म भरना, वरना मत भरना, याद रखना। और ये पैराग्राफ अपने एक बार पढ़ लेना जो फाइनल ईयर वाले हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़े, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, इसके अंदर ना पाँच स्टेजेस आपको निकालनी पड़ेंगी। अगर ये पाँच स्टेजेस आप निकाल लेते हो तो समझ लो आप असिस्टेंट कमांडेंट इन लॉ के अंदर आपकी वैकेंसी पक्की हो गई है, बात खत्म। तो stage one, stage two, stage three, stage four, stage five. अब यहाँ पे बोला है कि भाई जो स्टेज वन है ना, उसमें लॉ कैंडिडेट्स को अपना अपीयर होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जैसे आपको ये वाला पेपर देने की जरूरत नहीं है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं सी जी सी ए टी, ठीक है, इसका आपको पेपर देने की जरूरत नहीं है, याद रखना। तो इसके अंदर आपका English, reasoning, general science, general knowledge, ये पेपर देने की जरूरत नहीं है। ये क्योंकि मैं दिखा भी देता हूँ, ये सेकंड पॉइंट में लिखा है कि जो लॉ कैंडिडेट्स होंगे उनको अपीयर होना है डायरेक्टली स्टेज टू के अंदर, एंड उनकी मेरिट लिस्ट के अंदर stage two, three, four, five से इनको कैलकुलेट करा जाएगा कि भाई इसको सिलेक्ट करना है या नहीं। अब स्टेज टू जो है ना केवल और केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है। स्टेज टू के अंदर आप सौ में से सौ भी ले आओ ना, तो उसमें भी आपके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे फाइनल सिलेक्शन में, ये केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। तो prelim preliminary selection board PSB, अब ये पीएसबी का आपका पेपर होगा, या तो नोएडा में आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर अपनी मद, अपनी मन मर्जी से चूज करोगे, या तो नोएडा, मुंबई, गोवा, चेन्नई, कोलकाता, केवल ये अपनी चार जगह पे अपना पेपर होगा। तो आप अगर अपना ये prelim preliminary selection board PSB के अंदर अगर आपका स्टेज आपने अपीयर हो गए हो, देन आपको इन चार जगह में से किसी भी एक जगह चूज करके अपना पेपर देना होगा स्टेज नंबर टू का। और ये जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा केवल और केवल इंग्लिश में होगा, याद रखिएगा, केवल और केवल इंग्लिश में होगा, याद रखिएगा।
ये आपको चेक करना है। और आपका स्टेज टू आप जब पेपर देने जाओगे उससे पहले आपका फ़ोटो का आइडेंटिफिकेशन होगा, वेरिफिकेशन होगा, बायोमेट्रिक का वेरिफिकेशन होगा, थंब इंप्रेशन का, सब कुछ आपका पहले चेक करा जाएगा, उसके बाद ही फिर आपको आगे भेजा जाएगा। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपको सेंटर्स अलॉट होंगे, जब जाके आपको सेंटर्स अलॉट होंगे जो आपने चूज़ करे हैं वो वाले या फिर कोई और। फिर स्टेज थ्री अपना आता है, final selection board F S B. इसके अंदर भी आपको जो है आ, जैसे कि ग्रुप टास्क आपको दिए जाएँगे, साइकोलॉजिकल टेस्ट आपको दिए जाएँगे, इंटरव्यू आपसे लिया जाएगा पर्सनालिटी टेस्ट के रिगार्डिंग। जब ये सारे काम हो जाएँगे, और ये जो अपना स्टेज नंबर थ्री है ना, ये एक्सपेक्टेड है आपका जनवरी 2024 से लेके अप्रैल 2024 के बीच में कभी भी हो सकती है। तो और इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, फिर इसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन के अंदर भी आपको टेस्ट पास करना पड़ेगा, मैंडेटरी है, ठीक है। फिर आपको इंडक्शन ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा, वो इंडक्शन ट्रेनिंग भी आपको पूरी कंप्लीट करना मैंडेटरी है। ऐसा नहीं है कि बीच में आपको थोड़ा परेशान हो गए, फ्रस्ट्रेट हो गए, छोड़ के आ गए, डिस्क्वालीफाई मान लिया जाएगा। याद रखिएगा मेरी बात। तो जितने भी अपना स्टेज फाइव पूरी कंप्लीट कर लेंगे, उनमें से लॉ ग्रेजुएट की मैं बात करूँ, उनमें से एक व्यक्ति को अपना असिस्टेंट कमांडेंट इन लॉ के अंदर चूज करा जाएगा। इनफैक्ट अगर वैकेंसी बढ़ती है तो ज्यादा बंदों को भी अपना शॉर्टलिस्ट कर लिया जाएगा, याद रखिएगा। तो ये एक्सपीरियंस मेरे हिसाब से तो आपको लेके एक बार ही देखना चाहिए अगर आपके पास अपना टाइम है एंड आपकी अभी एज जो है इक्कीस से तीस के बीच में, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस पच्चीस तक मैक्सिमम अगर आप हो तो ईजिली आप अपना अप्लाई कर सकते हो। वैसे तो तीस साल वाला भी अप्लाई कर सकता है, बट मेरा अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है। ये सारी चीज़ हो गई। एंड यहाँ पे लॉ कैंडिडेट्स के लिए मैंने बता दिया साठ परसेंट। ये अपना कुछ बात अलग बता रखी है कि अगर आपके बारहवीं में आपके पास फिजिक्स थी और उसमें पचपन परसेंट मिनिमम थे तो आप जीडी के बैच के लिए भी ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। तो ये बात अलग बता रखी है। डॉक्यूमेंट्स आपको कौन कौन से रिक्वायर्ड हो गए अपना फॉर्म भरते टाइम ये बता रखा है। एग्जामिनेशन फीस इसकी ढाई सौ रुपये होगी और आपको जो है ट्रैवल एक्सपेंसेस वगैरह सब कुछ दिया जाएगा। एंड आपकी जो पेस के जो एग्जाम का शेड्यूल है, अगर मैं लॉ वालों की बात करूँ तो दिसंबर 2023 को स्टेज वन, ये तो हमारी होनी नहीं है, स्टेज वन तो हम देंगे नहीं, स्टेज टू से हमारा चालू होगा तो जनवरी 2024 से हमारा एग्जामिनेशन शुरू हो जाएगा, याद रखिएगा। और इसके अंदर पे स्केल मैं आपको आपको बता देता हूँ, fifty six thousand hundred rupees होता है स्टार्टिंग सैलरी आपकी। और इसमें बस आपके बस सीधा अकाउंट में जाते हैं, आपका कोई एक रुपये का खर्चा एक्स्ट्रा कुछ नहीं होता, सारा सरकार उठाती है, ठीक है। याद रखिएगा आपको एक भी रुपये का पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं होती। ये देखो लिखा है ना असिस्टेंट कमांडेंट की मैं बात करूँ तो यहाँ पे fifty six thousand hundred rupees आपको मिलते हैं। इसके बाद आपको अदर बेनिफिट्स मेडिकल कवरेज मिलेगा, फर्निश पूरा गवर्नमेंट का आपको घर मिलेगा, फैमिली आपको खुद रह रहे हो तो अलग घर, फैमिली के साथ रह रहे हो तो अलग घर, ठीक है। अगर आप अपना खुद पर्सनल घर कोई रेंट पे लेना चाहते हो उसका अलाउंस सरकार देगी। एंड फोर्टी फाइव डेज की अर्नड लीव आपको मिलेगी और इंश्योरेंस कवरेज मिलेगी सवा करोड़ रुपए की और साढ़े बारह हज़ार रुपए की आपको जो है पर मंथ बेसिस पे इंश्योरेंस कवरेज अलग मिलेगी, एलटीसी का कंसेशन मिलेगा।
पेंशन स्कीम के अंदर आपको फैसिलिटी मिलेगी, कैंटीन फैसिलिटी मिलेगी, आप sports and adventure adventure activities के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हो और आपके रिटायरमेंट हो जाने के बाद आपको ई सी एच एस पैनल के अंदर आपका मेडिकल बेनिफिट मिलेगा, फ्री राशन या राशन मनी अलाउंस आपको मिलेंगे, सारी चीजें इन शॉर्ट आपको मिलेंगी। और लास्ट डेट आपकी 15 सितंबर 2023 शाम को 5 बजे से पहले पहले आपको ये फॉर्म के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो आई होप आपको ये वीडियो में देखने के बाद में कंप्लीट डिटेल्स मैंने आपको बता दी है। फिर भी आपको लगता है कि कुछ मिस आउट हो गया तो कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिएगा नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद में, तो बाकी अदर कैंडिडेट्स की भी हेल्प हो जाएगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।